तो इस पूरे मामले पर न्यूज़ अठारह इंडिया से मालदीव के पूर्व उपराष्ट्रपति अहमद अदीब ने एक्सक्लूसिव बातचीत की, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वर्ल्ड लीडर बताया और अपने देश के मंत्रियों की तरफ से इस पूरे विवाद पर माफी मांगी। अहमद अदीब जी, सबसे पहले तो मालदीव सरकार के मंत्रियों ने जिस तरह के भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी की, उस पर आप क्या कहेंगे?
प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कोविड में भी बहुत हेल्प किया था, उसकी बात भी बहुत हेल्प किया था maldives maldives पे और maldives टूरिज्म में भी इंडिया की बहुत बहुत हेल्प maldives को मिला था।
जी।
तो बहुत बहुत ये बहुत दुखी की बात है, ये हुआ था, ये ये होना नहीं चाहिए।
ठीक है अहमद जी, आप इस पूरे विवाद पर दुख जाहिर कर रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं कि भारत हमेशा मालदीव का साथ देता आया है। पड़ोसी होने के नाते प्रधानमंत्री मोदी मालदीव को इतनी तरजीह देते हैं, मगर उसके बावजूद मालदीव के मंत्री उनके बारे में सोशल मीडिया पर इस तरह की अपमानजनक बात करते हैं।
Prime Minister Modi is not only India's Prime Minister but world leader, global leader है और रीजनल लीडर है। वो हमारा मदद कर रहा है, तो हम भी उसके साथ चलने चाहिए।
जी बिल्कुल, पर अहमद अदीब जी, किसके इशारे पर यह सब हो रहा है? क्या चीन इसके पीछे है? क्योंकि आपके राष्ट्रपति चीन के काफी करीबी माने जाते हैं, वो चीन के दौरे पर भी गए।
ये नया नया सरकार है तो हम देख लेने चाहिए कि वो वो क्या कर रही है चाइना के साथ और अदर देशों के साथ। पर ये जस्ट टू मंथ्स हुआ है इस सरकार को, तो हम हम भी देख रहे हैं वो वो कैसे कैसे डिसीजन ले रहे हैं।
ये अच्छी बात है कि आप भारत को तवज्जो दे रहे हैं, लेकिन मालदीव के मंत्रियों के बयानों से भारत में लोग बहुत नाराज हैं, बहुत गुस्से में हैं और वो मालदीव का बहिष्कार करने को कह रहे हैं। अक्षय कुमार, सलमान खान, वरुण धवन जैसे भारत के बड़े बड़े एक्टर्स ने इस विवाद पर अपनी नाराजगी भी जाहिर की है।
maldives पे बहुत नुकसान हुआ, ये ये बुकिंग कैंसलेशन हो रही है और हमारा maldives को प्रमोट करने वाला इंडियन सेलिब्रिटीज भी अब कमेंट कर रही है और maldives से लेके नेगेटिव कमेंट्स, तो ये बहुत बड़ी नुकसान है। तो हम आ, माफ़ी मांग के रिलेशनशिप बढ़ाना है वो लोगों को सस्पेंड करके, because without India we cannot go forward even in tourism.
तो मालदीव के पूर्व उपराष्ट्रपति को आप सुन रहे थे, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम भारत के साथ खड़े हैं और हम जो कुछ भी हुआ उस टिप्पणी के लिए माफी मांगते हैं। लेकिन आपको ये बता देते हैं कि आखिर ये पूरा मामला क्या है, कहां से इसकी शुरुआत हुई जो अब लगातार ये विवाद जो है बढ़ता ही जा रहा है। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सबसे पहले बात करते हैं, क्यों देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो दो जनवरी को लक्षद्वीप के दौरे पर गए थे और उस दौरे की तस्वीरें उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर की थी। ये तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं, यही वो तस्वीर है सबसे पहली जो पीएम मोदी ने शेयर की थी। पीएम की तस्वीरों ने लक्षद्वीप के मालदीव से बेहतर होने की चर्चा ट्विटर पर कुछ इस तरीके से छेड़ दी कि हर जगह जो है बॉयकॉट मालदीव के नाम से जो है ट्रेंड होने लगा। इतना ही नहीं, लोग कहने लगे कि मालदीव से बेहतर घूमने की जगह जो है लक्षद्वीप है, तो वो लक्षद्वीप और मालदीव काफी एक जैसे लगते हैं, जिसको लेकर ये पूरा विवाद शुरू हुआ। हालांकि इसी पर मंत्री Mariyam Shiuna ने पीएम मोदी पर आपत्तिजनक टिप्पणी की, खलबली मच गई थी। मालदीव सरकार में एक मंत्री है Mariyam Shiuna, जिन्होंने पीएम मोदी के बारे में आपत्तिजनक ट्वीट किया, उन्होंने भारत का मजाक उड़ाया। इतना ही नहीं, मालदीव के मंत्री मालशा शरीफ ने पीएम के बारे में अपमानजनक पोस्ट भी किया, जिसके बाद यह पूरा विवाद जो है वो शुरू होता गया। हैशटैग बॉयकॉट maldives के नाम से ये सब कुछ ट्रेंड होने लगा। इतना ही नहीं, मंत्री अब्दुल्ला महजून माजिद ने भारत का मजाक उड़ाया। मालदीव से मुकाबला करने में भारत के सामने कई चुनौतियां जो है उन्होंने गिना दी, जिसके बाद कोई भी जो है इसको सहन नहीं कर पाया। सलमान खान से लेकर अक्षय कुमार तक बड़े बड़े जो एक्टर्स हैं वो लगातार ये कहने लगे कि अब हम maldives क्यों जाए, हम लक्षद्वीप क्यों ना जाए। हालांकि इसके बाद तो भारत में लोगों का गुस्सा बहुत ज्यादा भड़क गया, सोशल मीडिया पर हंगामा खड़ा हो गया। आपको बता दें सोशल मीडिया पर क्या कुछ हुआ। देखिए, सोशल मीडिया पर हैशटैग बॉयकॉट maldives ट्रेंड होने लगा। कई लोग जो मालदीव घूमने जाने वाले थे उन्होंने अपनी ट्रिप रद्द कर दी। बाकायदा लोगों ने सोशल मीडिया पर इस बात के स्क्रीनशॉट तक शेयर किए। मालदीव की फ्लाइट टिकट और होटल बुकिंग कैंसिल कर दी गई। इतना ही नहीं, मालदीव की अर्थव्यवस्था पर्यटन से ही चलती है। हर कोई जानता है कि लाखों की तादाद में लोग जाते हैं। दिसंबर तक के आंकड़े की बात करें तो भारत से ढाई लाख लोग जो है वो maldives का दौरा करने के लिए गए थे और इसीलिए मालदीव में हलचल मच गई। वहां की सरकार बैकफुट पर आ गई। उसने खुद को अपने मंत्रियों के बयान से अलग कर दिया, साफ तौर पर कह दिया कि वो उनका अपना निजी व्यक्तिगत बयान है और सफाई दी कि ये मालदीव की सरकार का मत नहीं है। लेकिन इन सब के बीच में भारत सरकार ने यह मुद्दा मालदीव के सामने उठाया और खरी खरी सुनाई। नतीजा क्या हुआ? चौबीस घंटे के भीतर मालदीव ने भारत और पीएम के बारे में टिप्पणी करने वाले अपने तीन मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया। इससे देखिए पता चलता है मालदीव किस तरीके से भारत के आगे झुकता हुआ नजर आया।
उन मंत्रियों को अपने ट्वीट तक डिलीट करने पड़े, यानी कि जो ट्वीट किए गए थे भारत के खिलाफ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ, वो सभी ट्वीट जो है वो डिलीट करने पड़े। क्योंकि देखिए मालदीव के ये मंत्री अपने ही देश में घिर गए। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोली ने मौजूदा सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने क्या कुछ लिखा ट्विटर पर यह आपको बताते हैं। उन्होंने ट्वीट करके लिखा, मैं मालदीव सरकार के अधिकारियों के सोशल मीडिया पर भारत के बारे में नफरत से भरी भाषा का इस्तेमाल करने की सख्त निंदा करता हूं। भारत हमेशा मालदीव का दोस्त रहा है और हमें इस तरह की टिप्पणियों की इजाजत नहीं देनी चाहिए जिससे दोनों देशों की पुरानी दोस्ती में दरार पड़े। तो ये इब्राहिम सोली का ट्वीट आपको दिखा रहे हैं, जिसमें उन्होंने बताया कि देखिए पुरानी दोस्ती में दरार पड़ रही है जो कहीं ना कहीं कुछ नेताओं की वजह से पड़ रही है, ऐसा नहीं होनी चाहिए। देखिए बात दरअसल इतनी सी है कि मालदीव है तो भारत का पड़ोसी, लेकिन पिछले कुछ वक्त से वो चीन की उंगलियों पर नाच रहा है। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं आपको ये भी बता देते हैं वॉल ग्राफिक्स के जरिए। देखिए खास तौर पर पिछले साल की बात करते हैं। ये देखिए सबसे पहले आपको भारत के नक्शे के हिसाब से समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर maldives जो है वो कहां पर पड़ता है। ये भारत का नक्शा आपको नजर आ रहा है, ये बिल्कुल पड़ोसी maldives, यहां आपको जो है चीन नजर आ रहा होगा। लेकिन खास तौर पर पिछले साल की बात करें, अक्टूबर में जब से मालदीव में राष्ट्रपति बने हैं, यानी कि मोहम्मद मुइज्जू ने सत्ता संभाली है, वो भारत विरोधी फैसले लगातार कर रहे हैं। मोहम्मद मुइज्जू ने मालदीव से भारत को दूर रखने का नारा देकर ही राष्ट्रपति बने। कई बार उन्होंने चुनाव में जो है इस बात का जिक्र किया कि हम maldives को जो है भारत से दूर रखेंगे, और अब वो चीन के दौरे पर पहुंच गए हैं। राष्ट्रपति बनने के बाद मुइज्जू का ये पहला द्विपक्षीय दौरा है, पहला द्विपक्षीय दौरा, और सीधा maldives से गए हैं वो चीन। यानी कि अब देखिए संबंध समझने की कोशिश कीजिए, और इसीलिए उसके कई मायने निकाले जा रहे हैं, क्योंकि मालदीव के राष्ट्रपति अपने पहले दौरे पर भारत आते रहे। इससे पहले के जो राष्ट्रपति रहे हैं वो हमेशा से अपने पड़ोसी देश यानी कि मालदीव से भारत आते रहे हैं, लेकिन अब जो राष्ट्रपति बने हैं वो सीधा मालदीव से पहुंचे हैं चीन। अब मालदीव चीन के infrastructure project Belt and Road Initiative का हिस्सा भी है, और ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसकी आड़ में चीन जो है वो दूसरे देशों में, यहां तक कि भारत की बात करें तो सड़क, रेलवे, बंदरगाह बनाने के नाम पर उन्हें अपने कर्ज के जाल में लगातार फंसाता रहा है। और यही वजह है कि देखिए अब लगातार ये कहा जा रहा है कि चीन की नजदीकियां मालदीव से बहुत ज्यादा बढ़ गई है।
ये जो नई सरकार है क्लियरली बहुत ज़्यादा प्रो चाइना है, बेल्ट रोड इनिशिएटिव में भी इन्वॉल्व हो रही है। ऐसे ये सरकार अभी पावर में आई है और ऐसे में अभी के समय प्राइम मिनिस्टर लक्षद्वीप गए और प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ जो टूरिज्म प्रमोशन की जो ट्वीट्स कर दी, उसको देख करके maldives की सरकार या बहुत लोगों में जो एंटी इंडिया लॉबी है वहाँ पर, उनको ये लग रहा है कि इंडिया लक्षद्वीप को प्रमोट करके maldives को नुकसान पहुंचाना चाहता है, क्योंकि maldives की इकोनॉमी डिपेंड करती है टूरिज्म पे।
तो Maldives लगातार ये कोशिश कर रहा है कि चीन से नजदीकियां बढ़ाई जाए, जबकि भारत शुरुआत से मालदीव के हर सुख दुख में उसके साथ खड़ा रहा है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं ये आपको बताते हैं। देखिए, हिंद महासागर की बात करें, वहां पर बसे मालदीव के सबसे करीब भारत है, जो आपने आपको मैप के जरिए दिखाया। यानी मालदीव किसी परेशानी में होता है तो सबसे पहले भारत उसकी मदद के लिए पहुंच जाता है। भारत मालदीव की अर्थव्यवस्था चलाने में बहुत बड़ा योगदान देता है, क्योंकि मालदीव अपने पर्यटन यानी कि टूरिज्म के भरोसे है और भारत से सबसे ज्यादा लोग मालदीव घूमने जाते हैं। इसका आंकड़ा आपको बताते हैं। पिछले साल की बात करें तो भारत से सबसे ज्यादा दो लाख से ज्यादा लोग मालदीव गए। ये आंकड़ा मालदीव की सरकार की तरफ से जारी किया गया है। मालदीव के कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में भारत का पैसा लगा हुआ है। वहां कई अस्पताल, कई एयरपोर्ट और शिक्षण संस्थानों से लेकर सड़कें तक बनाने में भारत खर्चा कर रहा है। भारत maldives को खाने के लिए चावल, फल, सब्जियां, मसालों से लेकर दवाइयां और सीमेंट तक मुहैया कराता है। जिसके बाद अब ये सवाल खड़ा होता है कि आखिर मालदीव की चीन के साथ इतनी नजदीकियां क्यों बढ़ती जा रही है।
अगेन टूरिज्म के हैं, इकोनॉमी के हैं, फिशरी के हैं। हमने आपदा के समय, कोविड के समय maldives की मदद करी। हमने माली में इधर maldives में पानी का संकट था दो हज़ार चौदह में, ड्रिंकिंग वाटर बहुत कम हो गया था। हमने अपने समुद्री जहाज और एयर कार्गो प्लेन से वाटर पानी भेजा। तो maldives के हम इतने बगल में हैं कि किसी भी आपदा, किसी भी रिक्वायरमेंट के लिए सिक्योरिटी, नेचुरल डिजास्टर में भारत उसका फर्स्ट इमीडिएट फ्रेंड है।
नरेंद्र मोदी जी ने हमेशा भारत के लिए सोचा है, हमेशा कहा है कि भारत के अंदर में खूबसूरत जगह है, उनमें जाना चाहिए। लक्षद्वीप गए, करोड़ों लोगों में उत्साह आ गया कि हमें भी लक्षद्वीप जाना चाहिए। ये भी जानने को मिला है कि शायद maldives में कई लोग अजीब और गरीब बयान दे रहे हैं। ये वहां की मानसिकता और स्थिति को दर्शाता है।
देखिए, जो भी जो भी हमारे स्टेट, हमारे, हमारे मुल्क की, हमारी कंट्री के जो भी लीडरशिप कोई किसी बात को बाहर कहती है या उस पर कोई टिप्पणी कहीं से आती है तो उसको हम आगे नहीं बढ़ाते हैं, क्योंकि ये हमारा नेशनल इंटरेस्ट का और नेशनल प्रतिभा का सवाल है।